AK-47 राइफल रखने के मामले में वसे भाहुबली विधायक अनन सिंग का मामला अभी थमा नहीं कि फिर से AK-47 राइफल लहरानी का एक नया वीडियो जारी हो गया सोशल मीडिया परतेजी से बारल हो रहे इस वीडियो में काले रंग की शर्ट पहने और कमर में सफेद गंचा बांदे एक युवक अपने हाथ में AK-47 लिए हुए दिख रहा है बंद कमरे में लाल रंग के बैक के सामने खड़ा युवक कभी राइफल को देख रहा है तो कभी उसको फ्वारिंग मूड में रख कर हच रहा है अब पटना पुलिस के लिए ये वीडियो बड़ी चुनोती बन गया सोशल मीडिया पर वारल हुए इस वीडियो में तीन लड़के दिख रहे हैं जिनमें से दो लड़के हाथ में दो-दो AK-47 लहराते हुए दिख रहे हैं वीडियो में साफ दिख रहा है कि वीडियो किसी कमरे में बनाई गई है वीडियो में दिख रहा है एक युवक बिहार के बाहुवली विधायक अनन सिंग के दुश्मन नमबर वन विवेका पहलवान का भतीजा बताय जा रहा है हालकि पुलिस इस मामले में कुछ भी बोलने को तयार नहीं ये वीडियो कब का और कहा का है फिलार निश्चित तोर पर नहीं कह जा सकता लेकिन इसके सामने आने के बाद पुलिस महकमे में हरकम पंच गया है साथ ही इस बाइरल वीडियो से ही कई सवाल खड़े हो गए है इस बीच पुलिस ने एके 47 की बराम्ती के लिए विवेका पहलवान की आवास पर छापे मारी भी शुरू कर दी है वीडियो जहां बनाय गया है बहां कमरे में दिवार पर एक फोटो लगी है जिसे विवेका पहलवान का भाई बताय जा रहा है फिलाल पुलिस की जाच में ही पता चल पाएगा कि वीडियो कहां का है और जो एके 47 लहरा रहा है ये युवक कौन है